इस वक्त मंकी पॉक्स नाम की बीमारी से हड़कम मचा हुआ है वहीं मंकी पॉक्स को लेकर भारत ऐलर्ट मोट पर है और इस बीश प्रदेश सरकार ने भी अस्पतालों के लिए ऐलर्ट जारी कर दिया है इस रिपोर्ट में आपको दिखाते है दुनिया पर नई महमारी का साया डब्ल्यू एचो ने लगाई ग्लोबल एमर्जेंसी मंकी पॉक्स को लेकर भारत ऐलर्ट स्वास से विभागने जारी की एडवाईजरी मंकी पॉक्स बीमारी का दुनिया के कुछ देशों में खत्रा मंडराने लगा है ये बीमारी 17 अफ्रीकी देशों और बाहर के कई देशों में फैल चुकी है क्या इसका असर भारत पर भी पढ़ सकता है इसको लेकर भारत सरकार ऐलर्ट मोड पर है देश के सबसे बड़े अस्पताल एमस ने संदिक मंकी पॉक्स के मामलों को लेकर ऐसो की जारी की देशों मुखार दाट या संकर में मंक पॉक्स मामलों के संदिक में आने पर मरीदों को पुरंद चिन्हित किया जाए साथ ही इस बीमारी के मुख्य लक्षन भी बताएगे और यह मुसली किसी बीमारी से फीड़े तवक्ते के एक क्लोज संपर्क में आने से होती है और इक तरह की बीमारी हैं इसमें लोगों को मुक्ष्टे बौड़ी में पेन होगा फीवर होगा बौड़ी में पेनšаз होते हैं जॉइन पेन होते हैं बहुत कमजोरह आती है आपमोमान यह बीमारी संपर्क आने के हफतेसे दस दन में देन फैलती आ और दो से चार हफ़ते में ठीक हो जाती है जादा लोगों में फैटल नहीं होती पर किसी में अगर इम्मिनुटिक की कमी है या किसी में बहुत सीरिस बिमारी हो जाए तो ऐसे में व्यक्ति की जान का खत्रा भी होता है दुनिया बर में मंकी पॉक्स का खत्रा तेजी से लगा है कि देशों में बहुत जादा मामले सामने आ रहे हैं ऐसे में भारत भी पूरी तरीके से अलट पर हाला कि यहां पर अभी तक कोई मामला सामने नहीं आया है लेकिन बीते दिनों पीम की तरफ से समिक्षा बैठक की गई थी जिसमें मंकी पॉक्स को लेकर जो है वो बीते दिनों डबलो एचो ने इसे हेल्ट एमर्जनसी घोशित किया है और डॉक्टर्स का साफ कहना है कि अगर इसको कैसे ट्रीट करना है इसका बचाव कैसे करना है अगर इस पर काम कर लिया जाए तो इसे महामारी होने से रोका जा सकता है अफ्रीकी देशों से शुड़ू हुआ मंकी पॉक्स का संक्रमन तेजी से फैलने लगा है मंकी पॉक्स जानवरों से इंसानों में फैलने वाला एक वाइरस है वहीं राजधानी दिल्ली में भी मंकी पॉक्स को लेकर तैयारी तेज हो गई है तो ली आफ्रीकन रीजन में हुआ है जहां पर कि मंकी इसके साथ यूमन कंटक्ट काफी स्टॉण है इसके जो में सिंटम्स होते हैं कि फीवर होता है राश होता है मसल प्रेन होता है और इसमें स्काप्स आते हैं जो कि पहले पहले फ्लाट होते हैं बाद में फूर्ट से मंकी पॉक्स को लेकर राजस्थान सरकार ने भी अस्पतालों के लिए ऐलर्ट जारी कर दिया है हलांकि प्रदेश में अब तक एक भी मरीज चिन्हित नहीं हुआ है लेकिन सुरक्षा की दिश्टी से सरकार से निर्देश मिलने के बास्वास में भाग ने सुरक्षा बरतनी शुरू कर दी है इसको थोड़ा सावदाने पूरुप लेना चाहिए अफ्रीका में कोहरा मचाने वाला यह वायरस हमारे पड़ोसी देश पाकिस्तान पहुंच चुका है और वर्ल हेल्प और्गनाइजेशन इसे ग्लोबल एमर्जनसी घोशित कर चुकी ऐसे में अब भारत में सको लेकर चिन्ता बढ़ गई व्यूर रिपोर्ट न्यूज 18 राजस्तान